दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मैं MCQs को आपके एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। आपका आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन बागेश्वर का पर्यटन स्थल है? बागेश्वर का पर्यटन स्थल है दोस्तों कोट भ्रामरी। बागनाथ मंदिर है, वो भी आपका बागेश्वर में ही स्थित है और बैजनाथ मंदिर भी। तो इसका जो राइट आंसर होगा इनमें से सभी, ये तीनों दोस्तों आपके बागेश्वर के पर्यटन स्थल हैं। बागेश्वर की बात करें तो दोस्तों इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ सत्तानबे में और यह स्थित है आपका सरयू व गोमती नदी के किनारे। दोस्तों ये प्रश्न आपका आयोग के द्वारा उत्तराखंड पुलिस परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, जागेश्वर धाम किस नदी के किनारे स्थित है? जागेश्वर धाम स्थित है दोस्तों जटागंगा नदी के किनारे। जागेश्वर धाम की बात करें तो यह स्थित है आपका अल्मोड़ा जनपद में। और जो आपका जागेश्वर धाम है यह समर्पित है आपका शिव भगवान जी को। जागेश्वर धाम की बात करें तो दोस्तों यहाँ आपका 250 छोटे बड़े मंदिरों का समूह है और इनमें से जो सबसे बड़ा मंदिर है वो है आपका महामृत्युंजय मंदिर। तो ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गढ़वाल के पंवार वंश के साठ राजाओं की सबसे विश्वसनीय सूची कौन सी है? गढ़वाल के पंवार वंश के साठ राजाओं की सबसे विश्वसनीय सूची है दोस्तों बैकेट सूची। पंवार वंश में कुल साठ राजा हुए और पंवार वंश का संस्थापक था दोस्तों कनक पाल। और अगर कन और अगर अजय पाल की बात करें तो अजय पाल को आपका पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ठीक है। पंवार वंश का जो अंतिम राजा हुआ वो थे आपके मानवेंद्र शाह, जो कि टिहरी रियासत के भी अंतिम राजा हुए। चौथा प्रश्न है दोस्तों, सोनपाल ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? सोनपाल के द्वारा अपनी राजधानी स्थानांतरित की गई थी दोस्तों भिलंग घाटी। देवलगढ़ की बात करें तो अजयपाल के द्वारा राजधानी देवलगढ़ स्थानांतरित की गई थी चांदपुरगढ़ से देवलगढ़ 1516 में और देवलगढ़ से श्रीनगर 1517 में अजयपाल के द्वारा ही राजधानी स्थानांतरित की गई थी, ठीक है। पांचवा प्रश्न है दोस्तों, रामायण प्रदीप काव्य की रचना किसने की? रामायण प्रदीप काव्य की रचना की थी दोस्तों मेघाकर शर्मा ने। मेघाकर शर्मा की बात करें तो ये दरबारी कवि थे आपके प्रदीप शाह के, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी भरत कवि की बात करें तो भरत कवि जो दरबारी कवि थे वो थे आपके मानशाह के और इनके द्वारा रचित पुस्तक है आपकी मानोदय काव्य, जो कि आपकी परीक्षा में पूछी जाती है।
ऑप्शन नंबर सी की बात करें रतन कवि, तो रतन कवि थे दोस्तों फतेह शाह के दरबार में और इन्होंने लिखी थी आपकी फतेह प्रकाश। ठीक है, फतेह प्रकाश रतन कवि द्वारा लिखित। ऑप्शन नंबर डी है मातीराम। मातीराम भी आपके फतेह शाह के दरबार में थे और इन्होंने गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा था फतेहपति शाह के शासनकाल को। ठीक है। छठा प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब लागू की गई थी? 1874 में उत्तराखंड राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू की गई थी। सातवां प्रश्न है, निम्न में से उत्तराखंड राज्य का राजकीय खेल क्या है? उत्तराखंड राज्य का राजकीय खेल है दोस्तों फुटबॉल। और फुटबॉल को राजकीय खेल कब घोषित किया गया? वर्ष 2011 में। ठीक है। आठवां प्रश्न है, गढ़वाल मंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? गढ़वाल मंडल की स्थापना की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ उनसत्तर में। कुमाऊं मंडल की बात करें तो कुमाऊं मंडल की स्थापना की जाती है अठारह सौ चौवन में। जो आपका गढ़वाल मंडल है, इसका जो मुख्यालय स्थित है दोस्तों पौड़ी जनपद में। और जो गढ़वाल मंडल मंडल में जिले हैं आपके सात सात जिले आपके गढ़वाल मंडल में है और छः जिले आपके कुमाऊं मंडल में है। और कुमाऊं मंडल का मुख्यालय है दोस्तों नैनीताल में। ठीक है, तो ये भी आपने बिल्कुल याद रखना है। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से दारमा एवं ब्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा है। दारमा एवं ब्यास घाटियों को, तो यह दर्रा जोड़ता है आपका सिनला दर्रा। ऊंटा जयंती दर्रे की बात करें तो यह जोड़ता है आपका पिथौरागढ़ को तिब्बत से। नेक्स्ट है ट्रेल पास। ट्रेल पास दर्रा जोड़ता है दोस्तों बागेश्वर को पिथौरागढ़ से, पिथौरागढ़ से। ऑप्शन नंबर डी है श्रृंगकंठ दर्रा। श्रृंगकंठ दर्रा जोड़ता है दोस्तों उत्तरकाशी को हिमाचल प्रदेश से। ठीक है, तो सारे आपने बिल्कुल याद रखने हैं। दसवां प्रश्न है दोस्तों, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड के रुड़की शहर में स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.